नमस्ते मैं उज्वला महाराष्थो पूना से दोस्तों आज हम ये जेट प्लाण्ट के बारे में बात करेंगे इसका प्राणाूंसेशन तो जेट होता है लेकिन ये जे एड़ इजेड ऐसा इसका स्पेलिंग होता है इसे फ्रेंड्शिप प्लाण्ट भी कहते है और लक्की प्लांट भी कहा जाता है जितना हम लक्की बांबू और मनी प्लांट को शुब मानते है उतना ही जेड प्लांट को शुब माना जाता है यह एक सकुलेंट फैमिली का प्लांट है और यह पर्मनन प्लांट है इसे आप इंडोर रख सकते हैं या फिर आउटडोर भी रख सकते हैं अगर इंडोर रखा तो इसे ऐसी जगा पे रखें जहाँ पे ब्राइट रोशनी हो और अगर आउटडोर रखा तो इसे छायादार जगा पे रखें इस पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं गिरनी चाहिए कहा जाए तो जटडड बहुत ही हार्डी प्लांट है और देखा जाए तो ये बहुत डेलिकेट भी है क्योंकि ज़्यादा केर ना करें तो ही ये अच्छी तरह ग्रोध करता है और छोटी से छोटी गलती से भी ये प्लांट खतम हो सकता है जट प्लांट पर मेरा एक वीडियो चाइनल पर अवेलेबल है जिस पर मैंने बताया है कि जट प्लांट के साथ हम क्या-क्या गलतिया करते हैं जिससे ये खतम हो जाता है हम तो गलतियों से ही सीखते हैं चलिए देखते हैं आब इसकी केर कैसे करते हैं जेट प्लांट सकुलंट होने के कारण इसकी मिट्टी बहुत ही वेल रखनी चाहिए 50% सैंड, 25% सॉयल और 25% कौनसा भी कमपोज मिला के इसकी मिट्टी तयार की जाती है इसके पत्तों में बहुत पानी भरा हुआ होता है इसलिए इसे ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है गर्मियों में भी आप इसे वीकली वीकली वाटरिंग करते जाहिए और बारिश के और सर्दी के मौसम में तो इसे महने में एक बार पानी दिया तो भी चलता है या फिर उपर की मिट्टी चेक कीजिए वो डेड़ से दो इंच तक सुखी होनी चाहिए तब ही इसमें पानी देना चाहिए इसकी पानी की नीड इसकी पत्तिया पूरी कर देती है क्योंकि ये बहुत फ्लेशी होती है और उनमें बहुत ज़्यादा पानी इकठा हुआ होता है और जैसे ही इसको पानी की नीड लगती है तो इसकी पत्तिया ऐसी पत्ली पत्ली हो जाती है वरना ये ऐसी फलेशी मोटी सी पत्तिया होती है क्योंकि इसमें पानी भरा रहता है तो जैसे ही पत्तिया पतली दीखे आप समझ लेना कि इसे पानी की जरुरत है और आप इसमें पानी डाल सकते हैं इसकी रिपोर्टिंग करने के लिए मैंने ये मिट्टी तयार की है इसमें मैंने ज्यादा सैंड मिलाई है क्योंकि इसकी मिट्टी बहुत ही वेल्रेन होनी चाहिए और इसमें पानी डाला तो पूरे के पूरा बाहर निकल के आना चाहिए इसको रिपोर्ट करने के लिए मैंन से एक या दो इंच बड़ा ही पॉट हम इसे लगाने के लिए सिलेक करेंगे क्योंकि इसकी ग्रोध बहुत ही स्लो होती है और अगर हमने डिरेक्टली इसको ज्यादा बड़े पॉट में लगाया तो इसकी एनर्जी सब जड़े फैलाने में ही जाएगी तो उपर सी ग्रोध थोड़ी सी रुख जाएगी इसलिए इस पॉलिथिन बैक से थोड़ा ही बड़ा गंबला मैंने इसके लिए सिलेक किया है इस गंबले का ड्रेनेज होल अच्छा है और इसमें अब मैं ये नारियल के छिलके डाल रही हूँ ताकि हमने पाने डाला तो मिट्टी ड्रेनेज ह और थोड़ी सी मैंने नीम खली भी डाली है नीम खली से मिट्टी में अगर कोई फंगस हो तो वो जड़ों तक पोहुचती नहीं है तो ये मिट्टी हम पहले अच्छे से भर लेंगे जेट प्लांट को ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है इसे ज़्यादा से जगा बदलने पर भी ये प्लांट अपनी पत्तिया पीली करता है और ड्रॉप करता है इसलिए बार-बार इसकी जगा भी नहीं बदलनी चाहिए जेट प्लांट को फर्टिलाइजर की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है दो महिने में आप कौनसा भी कमपोस्ट इसमें एड़ कर सकते है और लिक्विड फर्टिलाइजर अगर देना हो तो बहुत ही कम मात्रा में दे लेकिन बार-बार इसे नहीं देना चाहिए क्यो परदियों में यह अपनी ग्रोथ रोग लेता है अभी तो बारिश का सीजन है इसलिए हम इसे रिपॉर्ट भी कर सकते हैं बारिश के मोसम में आप इसकी रिपॉर्टिंग कर सकते हैं इसकी जड़ों को भी हम खोल सकते हैं बारिश के मोसम में कौनसे भी प्लांट को पे कीजिए ताकि राद भर का पिरेड उसको सेट होने के लिए मिलता है देखे मैंने इसकी सभी जड़े खुली कर दी है अब ये जो थोड़ी बहुत चिकनी मिट्टी है इसको रहने दिया तो भी चलेगा क्योंकि हमारी बाकी की मिट्टी तो वेल रेन ही बनी हुई है पानी में डीप करके रख सकते हैं ताकि ये सब मिट्टी इससे निकल जाए ना किया तो भी चलेगा अभी अभी तो ये पूरी तरह से खुल गई है अब हम इसको इसमें रख देंगे सर्दिया इसका डॉर्मेंसी पिरड होता है इसलिए सर्दियों में इसे फर्टिलाइजर नहीं देना चाहिए और हम जब भी फर्टिलाइजर दे तो इसकी मिट्टी गीली होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सुखी मिट्टी में अगर फर्टिलाइजर दिया तो हमारे जडों को तकलिफ हो सकती है इसलिए फर्टिलाइजर देने से एक दिन पहले आप इसमें पानी डालिए ताकि मिट्टी गीली हो जाए उसके बाद आप इसे फर्टिलाइजर दे सकते हैं यह सकुलेंट फैमिली का प्लांट है और इसकी यह जो स्टेम होती है यह हाड उड जैसी होती है इसलिए यह बोंसाई लुक में भी बहुत अच्छा लगता है इसकी आप मंचा ही कटिंग करके इसको बोंसाई लुक दे सकते हैं ओवर वाटरिंग से यह पोधा मर सकता है इसलिए इसे बहुत कम पानी दे दिया जाता है अब हम इसे अच्छे से पानी देंगे ताकि मिट्टी में अगर एर पॉकेट रह गया हो तो वो रहना जाए और इसके बाद हम दूसरा पानी इसकी उपर की मिट्टी एक से देड़ इंच तक सूखने के बाद ही देंगे तो दोस्तों कैसे लगा आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजेगा और मेरे चाइनल को सब्सक्राइब कीजेगा नमस्ते